Question question says calculate the tension in the string shown in figure uh, और अपने को दिया हुआ है pulley and the strings are light and all surfaces are frictionless and take g is equal to ten metre per second square. Now सवाल सिंपल है। सो सिनेरियो ये है कि ये आपकी एक टेबल है, उस टेबल पे एक पुली ऐसे लगी हुई है, उस पे आपका एक ब्लॉक एम वन मास का जो कि अपने को वन के जी दिया हुआ है यहाँ पे लटका हुआ है, और दूसरी पुली आपकी ऐसे लगी हुई है ऐसे, और उससे आपका एक मास ऐसे लटका हुआ है, ठीक है। ये आपकी दूसरी पुली है, राइट। सो ये मास आपका एम टू कह लेते हैं, हालांकि ये भी अपने को वन के जी दिया हुआ है। इन जनरल पहले सॉल्व कर लेते हैं, उसके बाद एम वन एम टू की वैल्यू रख देंगे। सो नाउ इस केस में अगर आप इसका एफ बी डी बनाएंगे तो उस केस में ऊपर आपकी टेंशन टी है, नीचे आपका फोर्स एम वन जी लग रहा है, तो आप एम वन के लिए जो इक्वेशन लिखेंगे और लेट अस से नीचे आपका ए एक्सेलेरेशन है, सो इसका नीचे ए एक्सेलेरेशन होएगा, इसका एक्सेलेरेशन ए इस तरफ होएगा बिकॉज एक ही रस्सी से बंधे हुए हैं, ठीक है। सो उस केस में एम वन की इक्वेशन बन जाएगी M one G minus T will be equal to M one A, ये आपकी पहली इक्वेशन बन गई, ठीक है। सो ये आपकी इक्वेशन फर्स्ट आ गई। सेकंड इक्वेशन एम टू के एफ बी डी से आएगी। सो एफ बी डी इसका जब बनाएंगे तो इधर टेंशन टी है, सो इक्वेशन हो जाएगी tension T will be equal to M two A. Now क्योंकि यहाँ पे अपने को एक्सेलेरेशन अगर बताना होता तो हम इन दोनों के जो आपकी इक्वेशन है इसे ऐड कर देते, टी की सुपारी हुआ थी, ए आया था। हमें क्योंकि पहले टेंशन बताना है तो इन दोनों को हम, अच्छा यहाँ पे क्योंकि मास एम वन एम टू बराबर दे रखे हैं तो हम इसको डायरेक्ट इक्वेट भी कर सकते हैं, पर लेट से हम इनको डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। सो आपका ये जो इक्वेशन बनी M one G minus T divided by T will be equal to, ये आ गया M one divided by M two. अब क्योंकि ये दोनों बराबर दे रखे हैं सो इसका मतलब ये हो गया M one G minus T will be equal to T, which implies tension T will be equal to M one G divided by two, ये आपका फाइनल वैल्यू हो जाएगी। सो एम वन क्योंकि वन के जी दिया हुआ है, so which implies T will be equal to one multiplied by ten by two, so this will be equal to five newton. ये आपकी टेंशन की वैल्यू आ जाएगी। नाउ इसी में अगर हम एक्सेलेरेशन में निकालना चाहें, सो एक्सेलेरेशन के लिए एक काम करते हैं, जस्ट फॉर फन है ना, just for the fun of physics, तो इसको अगर हम दोनों को ऐड कर देंगे, सो इक्वेशन वन और टू हमने ऐड कर दिए तो आपकी इक्वेशन यहाँ पे बन जाएगी एम वन जी, ये आपका ये आ गया, will be equal to M one plus M two A, और विच इम्प्लाइज ए हो जाएगा आपका M one divided by M one plus M two G. अब क्योंकि एम वन और एम टू दोनों आपको वन वन दिए हुए हैं तो इसकी वैल्यू हो जाएगी one divide by one plus one G, यानी कि हो गया G by two, which implies acceleration हो गया आपका जी बाई टू, यानी कि five metre per second square. So ये आपका एक्सेलेरेशन आ जाएगा।